कार अमेरिका भारत में क्या सुलह हो गई है? एक बड़ी डील का ऐलान हुआ तो वहीं दूसरी तरफ NASA का चंद्रयान मिशन फेल हो गया। आखिरकार ऐसा क्यों हुआ? जियोपॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है और CIS News Network के इस एपिसोड में जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। पिछले साल के अंत अंत तक में एक पन्नू का केस आया और पन्नू के केस के बाद बहुत सारी चीज़ें होने लगी। यहाँ तक कि चाइना के मीडिया ने भी कहा कि अब अमेरिका और भारत वो जो अच्छा वाला समय था वो समय चला गया। स्क्रीन पर आप आर्टिकल देख सकते हैं जिसमें चाइना के द्वारा ये कहा गया कि अब जो World Affairs में, जियोपॉलिटिक्स में चीज़ें बदल रही है और इस बदलती हुई चीज़ के साथ ऐसा लगता है कि दोनों की दोस्ती ख़त्म हो गई। तो बात यहाँ दोस्ती की नहीं है, बात यहाँ है रणनीतिक साझेदारी की और ज़रूरत की। क्यों? तो इस वीडियो के अंत तक में आपको बहुत सारी चीज़ें जानने को मिल जाएंगी। सबसे पहले एक खबर देखिए, the wire की खबर है और इस खबर में कहा जा रहा है कि USCIRF ये बहुत ज़्यादा नाराज़ है। इनका कहना है कि देश ने, यानी कि अमेरिका की संसद ने एक बार फिर से भारत को नहीं लेबल किया। रिलीजियस फ्रीडम इंडेक्स के अधीन जो लिस्ट बनती है उस लिस्ट में पर्टिकुलर कंसर्न वाले देश में नहीं डाला और ये इनके लिए बहुत दुख की बात है। United States Commission on International Religious Freedom, ये जो संस्था है, इस संस्था ने भारत का नाम डाला था। अब उस संस्था के पीछे पीछे कौन है वो एक अलग बात है, पर हाँ एक चीज़ यहाँ पर साफ दिखी कि अमेरिका भारत के साथ और रिश्तों को ख़राब नहीं करना चाहता है और इस बार उन्होंने सही तरीके से फैसला लिया कि हाँ भैया, हम भारत को समझ रहे हैं कि भारत में ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। अब एक एग्जाम्पल के बाद दूसरा एग्जाम्पल देखिए। हमने आपको सुबह एक खबर दी थी और कहा था कि गुजरात में एक वाइब्रेंट समिट हो रहा है जहां दुनिया भर के निवेशक आ रहे हैं और ये निवेशक अपना पैसा लगा रहे हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि US India strategic partnership forum यानी कि USISPF ये इस समिट का पार्टनर है। 35 कंपनियां आई हुई हैं और सब फॉर्चून कंपनियां हैं, टॉप की कंपनियां हैं अमेरिका की, और ये 35 कंपनियां भारत के अंदर निवेश कर रही हैं। आपको इससे अंदाज़ा लग रहा होगा कि भारत और अमेरिका के बीच रिश्ते खराब नहीं हुए हैं उस हद तक जिस हद तक लोग सोच रहे हैं। निकी एशिया की एक रिपोर्ट देख सकते हैं, इसमें एक एक्सपर्ट ने ये कहा और वो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजरी बोर्ड के मेंबर भी रह चुके हैं, अमेरिका में राजदूत भी रह चुके हैं। इनका कहना है कि भारत और अमेरिका का जो रिश्ता है ये इतना मजबूत इस वक्त हो गया है कि छोटी मोटी चीज़ों को झेल सके। अब इसका असर भी होता हुआ दिख रहा है। आपको बता दें, भारत और जेई के बीच में, यानी कि भारत हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड और जीई के बीच में एक समझौता हुआ था और इस समझौते के आधार पर कहा गया था कि 80 प्रतिशत टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के साथ इंजन बनाने की टेक्नोलॉजी भी देगा और इंजन बनाएगा भी, और वो भी मेक इन India कार्यक्रम के तहत। जब पिछले साल पीएम मोदी अमेरिका गए थे तब जी एरोस्पेस डिफेंस और एचएएल के बीच में ये समझौता हुआ था, जिस समझौते को बहुत ही महत्वपूर्ण माना गया था। आपको बता दें, स्क्रीन पर एक खबर देख रहे हैं आप, जीई एरोस्पेस डिफेंस सिस्टम की प्रेसिडेंट हैं एमी गोदेर ने खुलासा किया और कहा कि अब हम यहाँ पर शुरू करने वाले हैं अपने काम को। इन्होंने ये भी साफ किया, हम यहाँ भारत को 80 प्रतिशत टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र करने वाले हैं। भारत के साथ हमारी बातचीत चल रही है और अब प्रोसेस में चीज़ें आनी शुरू हो गई हैं। चूँकि हम भारत को जो टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र कर रहे हैं ये सबसे ज़्यादा है अब तक का, इसलिए कुछ चीज़ों को हम तय कर रहे हैं। हमने आज तक अपने किसी भी पार्टनर को इतना ज़्यादा टेक्नोलॉजी परसेंटेज में नहीं शेयर किया है, पर अब हम शुरू कर रहे हैं और उम्मीद की जा रही है कि हम इस साल के अंत तक एक इंजन दे देंगे और उसके बाद फिर हम पूरी तरीके से फंक्शनल होने में हमें जो वक्त लगेगा वो करीब 2026 तक में हम यहाँ पर पूरी तरीके से फंक्शनल हो जाएंगे। आपको बता दें, एक बिलियन डॉलर की ये डील है। इसके इंजन को एमका में और तेजस एम के टू वर्जन में लगाए जाने की बात हो रही है। यानी कि एक बड़ी पॉजिटिव खबर निकल कर ये आई कि जो डील ठंडे बस्ते में जाने की बात थी, क्योंकि M Q nine Reaper drone deal को माना जा रहा है कि ये भेंट चढ़ गया है। अब देखना होगा कि उसको लेकर क्या रिजल्ट आता है, पर फिलहाल के लिए ये देखने को मिल रहा है कि इंजन की डील अपने सही समय पर चल रही है। मतलब कि पुराने मामले अब दब रहे हैं। भारत अमेरिका के रिश्तों में काफ़ी सुधार आता हुआ दिख रहा है। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है, वहीं अमेरिका के लिए एक बड़ी बुरी खबर है। आपको याद होगा, इसरो चीफ सोमनाथ सर ने एक बड़ा खुलासा किया था और इस खुलासे में कहा था कि जब NASA के प्रतिनिधि हमारे यहाँ आए थे तब उन्होंने कहा था कि आप अपनी टेक्नोलॉजी हमें बेच दो। और ऐसा इसलिए कहा था क्योंकि ये जो टेक्नोलॉजी इन्होंने बनाई थी चंद्रयान थ्री के लिए, ये बहुत ही उत्तम थी और इनकी बनाई टेक्नोलॉजी पर कहीं ना कहीं अमेरिका को भी लोभ हो गया। बात भी सच है। इसरो ने चंद्रयान थ्री किया लॉन्च और चंद्रयान थ्री के बाद आदित्य एल वन मिशन भी यहाँ सफल हुआ और आदित्य एल वन मिशन के बाद इसरो का एक्सपोसैट ये भी मिशन यहाँ शुरू हो गया। मतलब भारत अंतरिक्ष में एक ऐतिहासिक पोजीशन पर पहुँचने लगा है। भारत की शक्ति का अंदाजा आप इससे लगा सकते हैं कि भारत के वैज्ञानिक कितने ज़्यादा महत्वपूर्ण और कितने ज़्यादा विज्ञान की शक्ति उनमें भरी पड़ी है। अमेरिका का एक Private फार्म है जिसने चंद्रयान मिशन शुरू किया और इस फार्म को फुल सपोर्ट मिला किससे? NASA से। और जब इन्होंने लॉन्च किया अमेरिकी Private कंपनी ने, तो लॉन्च के साथ ही तय हो गया कि ये चांद पर उतरने वाला नहीं है। पेरेग्रीन वन लैंडर ये चांद पर नहीं उतरेगा, ये तय हो गया। क्यों? तो आपको बता दें इसके पीछे सबसे बड़ा कारण ये था कि दो चीज़ें, दोनों ही चीज़ें गड़बड़ थी। एक तो जो फ्यूल में था वो लीकेज था और फ्यूल में लीकेज होने की वजह से सही समय पर सही जगह नहीं पहुंच पाया। दूसरी, इनकी बैटरी चार्ज नहीं हो रही है। अब चंद घंटों के बाद ही फ्यूल लीक होने लगा। इस फ्यूल लीक होने लगा, इस वजह से लैंडर उस जगह पे नहीं पहुंच पाया जहां से उसे सूरज की रोशनी मिलने वाली थी। अब ये तय किया गया है कि ये मिशन तो फेल हो गया। किसी तरीके से लैंडर अगर चांद के आसपास घूमने लगे तो यही बहुत बड़ी बात होगी। खैर, यानी कि ऐसे में ये मिशन हो गया फेल। आपको बता दें अब इसके बाद आर्टेमिस टू जो फरवरी में होना था, इसे भी अमेरिका ने दो साल के लिए टाल दिया है। अब जरा सोचिए, रणनीतिक तौर पर अगर बात करें तो इस वक्त कई सारी चीज़ों में अमेरिका को भारत की ज़रूरत है। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।